हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं सुजीत वर्मा आप सभी का एक बार फिर से वेलकम करता हूं। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं दो और बेहतरीन क्वेश्चन। चलिए देखते हैं वो कौन से क्वेश्चंस हैं। आपको मैंने प्रीवियस वीडियो लेक्चर के अंदर में इसी टॉपिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन बताया था जिसमें बंदूक से दो गोलियां चलाई गई थी। आई होप आपने उस वीडियो को देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार हमारे वीडियो चैनल पर जाकर के उससे ज़रूर चेकआउट करें। आई होप कि आपको वो शॉर्ट ट्रिक बहुत ही फ़ायदा पहुँचाने वाला है। चलिए आज का क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ, ये उसी का बेसिक क्वेश्चन है। आ, पहले आज आप ठीक से इसे एक बार और समझ लें, तब मैं आपको सेकंड क्वेश्चन बताऊंगा और अच्छे से क्लियर होगा। क्वेश्चन क्या है हमारा कि ए अपनी एक्चुअल स्पीड के सिक्स बाई सेवन स्पीड से ट्रैवल करके अपने डेस्टिनेशन पर 12 मिनट लेट से पहुंचता है। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ जो कॉन्सेप्ट मैंने जो आपको पिछले दिन बताया था वो फिर से क्लियर कर रहा हूँ कि अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है, डिस्टेंस कांस्टेंट है मतलब कॉमन है, और ए और बी दो ऐसे लोग हैं जो सेम डिस्टेंस को कवर कर रहे हैं। ए की स्पीड मान लीजिए कुछ और है, बी की स्पीड कुछ और है। लेट अस सपोज कि ए की स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर है और बी की स्पीड जो है वो 6 किलोमीटर पर आवर है। तो मैंने आपको कहा कि स्पीड का ठीक इन्वर्स टाइम का रेशियो होता है। स्पीड का ठीक उल्टा किसका रेशियो होता है, टाइम का। लेकिन याद रखें कि डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट रहेगा, तो मतलब अगर दोनों को सेम डिस्टेंस कवर करना होगा तो, तो अगर हमें स्पीड का रेशियो मालूम है तो उससे हम बहुत ही आसानी से टाइम का रेशियो निकाल सकते हैं। टाइम का रेशियो हो जाएगा सिक्स इज टू फाइव का। मतलब ए की स्पीड अगर मान लीजिए 5 किलोमीटर पर आवर है, बी की स्पीड 6 किलोमीटर पर आवर है, तो जो टाइम टेकन बाय ए और बी होगा वो सिक्स इज टू फाइव के रेशियो में होगा कि ए उस डिस्टेंस को ट्रेवल करने में 6 यूनिट का समय लेगा और बी इस उसी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में 5 घंटे का समय लेगा। जैसे कि आप सोच लो कि अगर आप मान लेते कि 5 और 6 किलोमीटर पर आवर है, लेट सपोज कि डिस्टेंस 30 है, जो कि मैंने 5 और 6 का एलसीएम लिया। अब आप काट के आसानी से चेक कर लो कि 5 से ये 6 बार में घटेगा और 6 से 5 बार में घटेगा। आ गया ना सिक्स टू फाइव का रेशियो। यही मैं कहना चाह रहा था कि सिक्स इज टू फाइव का रेशियो होगा। जो स्पीड का रेशियो होगा ठीक है उसका अपोजिट किसका रेशियो होगा, टाइम का। और जो टाइम का रेशियो होगा ठीक है उसका अपोजिट क्या होगा, स्पीड का रेशियो। लेकिन उस कब होगा, जब डिस्टेंस कांस्टेंट होगा। अब देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है सेकंड्स में। इसको पहले नोट कीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन कितनी आसानी से बनता है। क्या कहा क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कह रहा है कि ए अपनी एक्चुअल स्पीड के सिक्स बाय सेवन स्पीड से, मतलब सिक्स बाय सेवन का मतलब तो आप अच्छे से समझ लो कि ये जो सेवन है ये उसकी अगर एक्चुअल स्पीड है तो वो इस स्पीड से ट्रैवल कर रहा है। कई लोगों को ये डायरेक्ट नहीं समझ में आता तो मैं उन्हें ऐसे बताता हूँ कि अगर उसकी एक्चुअल स्पीड वन थी तो वो वन के सिक्स बाय सेवन से ट्रैवल कर रहा था, मतलब अभी उसकी स्पीड कितनी है, सिक्स बाय सेवन। और अब आप इस रेशियो को नॉर्मल करना जानते होगे, सेवन इज टू सिक्स, मतलब ये इधर ला के मल्टीप्लाई कर दो, ये जो नॉर्मल हो जाएगा रेशियो।
आप या तो इस तरीके से समझ लो या फिर इस तरीके का, मैं तो कहूँगा इसको आप दिमाग में सेट करो कि अगर सिक्स बाय सेवन स्पीड से कोई चल रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर उसकी एक्चुअल स्पीड सेवन होनी चाहिए थी तो वो सिक्स के स्पीड से ट्रैवल कर रहा है। मतलब एक्चुअल स्पीड अगर सेवन किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए थी सपोज, तो उसके जो स्पीड अभी फ़िलहाल है वो सिक्स किलोमीटर पर आवर है। तो इससे हमें पता चल गया कि स्पीड का रेशियो क्या है, सेवन इस टू सिक्स है। एक्चुअल सेवन होना चाहिए था और वो ट्रैवल जिससे कर रहा है, वो ट्रैवल जिससे कर रहा है वो कौन है, सिक्स। अब आपको मैंने बहुत अच्छे से अभी डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि जो स्पीड का रेशियो होता है ठीक इसका उल्टा टाइम का रेशियो होता है। तो टाइम का रेशियो क्या होगा, six is to seven. Obvious सी बात है ना कि अगर स्पीड ज़्यादा होगी तो टाइम कम लेगा। उसी हिसाब से आप चेक करो कि अगर यहाँ पर, अ, स्पीड सेवन है तो टाइम सिक्स है, इस, और अगर स्पीड सिक्स है तो टाइम सेवन है, मतलब स्पीड का उल्टा टाइम का रेशियो हो गया। अब इस क्वेश्चन के अंदर क्या बोला वो आप अच्छे से पढ़ो कि अगर वो अपने एक्चुअल स्पीड के सिक्स बाय सेवन स्पीड से चल रहा है तो अपने डेस्टिनेशन बारह मिनट लेट से पहुंच रहा है। मतलब उसे अगर पहुंचना चाहिए था सिक्स यूनिट टाइम में तो वो पहुंच रहा है सेवन यूनिट टाइम में। तो यहाँ से हमें कितना समझ में आ रहा है कि वो एक यूनिट उसको देरी हो जा रही है, एक यूनिट क्या हो जा रहा है उसको लेट हो जा रहा है। ध्यान से समझ रहे हैं आप बात को। सिक्स यूनिट टाइम में पहुंचना चाहिए था, सेवन यूनिट टाइम में वो अपने डेस्टिनेशन पहुंच रहा है, मतलब एक यूनिट टाइम की उसको देरी हो जा रही है। और उसी एक, एक यूनिट की जो देरी हो रही है वो हमारे क्वेश्चन में बारह मिनट दिया हुआ है। तो क्वेश्चन के हिसाब से एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, बारह मिनट, ठीक है। और क्वेश्चन में पूछा क्या है, अगर वो अपने एक्चुअल स्पीड से चले तो कितने टाइम में डेस्टिनेशन पर पहुंचेगा। एक्चुअल स्पीड कौन सी है, सेवन, और जब वो एक्चुअल स्पीड से चल रहा है तो वो कितना टाइम लेता, सिक्स यूनिट, मतलब आपको सिक्स यूनिट की वैल्यू निकालनी है। तो सिक्स यूनिट टाइम लेता तो सिक्स यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, ट्वेल्व इंटू सिक्स मतलब सेवेंटी टू मिनट। ये हमारा क्या हो गया आंसर। तो सी नंबर हमारा करेक्ट आंसर है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, अच्छे से देखिए समझिए। तो train की आवाज़ को इग्नोर कीजिएगा, स्टेशन के बगल में रहता हूँ तो आवाज़ आती रहती है, ठीक है। अच्छे से देखिए समझिए। अब मैं अगला क्वेश्चन लिखता हूँ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है और I hope कि आपने उस क्वेश्चन को एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया होगा और वो लाइन जो मैंने आपको बताया उसको आप बिल्कुल ध्यान में रखें कि अगर डिस्टेंस कॉमन होता है, कांस्टेंट होता है, तो स्पीड के रेशियो का ठीक अपोजिट होता है टाइम का रेशियो। इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। तो एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन जो सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया है, देखने में भले वो आपको बड़ा लगता हो लेकिन अगर आप क्वेश्चन को अच्छे से समझते हैं, लॉजिक को समझते हैं, तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। मैं आपको भी ये क्वेश्चन दो तरीके से बताऊंगा, वीडियो के अंत तक बने रहें, आप अच्छे से देखें और चीज़ों को समझें। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पढ़िए, एक train दिल्ली से मॉर्निंग आठ ए एम में चलती है, एट ए एम में चलती है। सिक्स आवर के बाद train में प्रॉब्लम आ जाने से train two by three speed से ट्रैवल करने लगी। अब आप ये लाइन जैसे ही पढ़ोगे तो आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि पिक्चर को इमेजिन करो कि छः घंटे तक train चली दिल्ली से आगरा की तरफ, अब ये जो train है छः घंटे बाद मान लो कि यहाँ पे ख़राब हो गई, ठीक है ना। अब जब यहाँ पे ख़राब हो गई तो यहाँ से इसकी स्पीड कम हो जाएगी, तो स्पीड कितनी हो गई टू बाई थ्री, जैसा कि क्वेश्चन में लिखा हुआ टू बाई थ्री स्पीड से चलने लगी। तो टू बाई थ्री स्पीड से चलने लगी का मतलब आप तुरंत समझ जाओ कि जो टाइम का रेशियो होगा वो थ्री बाई टू होगा। और जैसा कि मैंने आपको ये बताया, अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से कर लिया तो आपको समझ में आ रहा होगा कि टाइम लेना चाहिए था दो यूनिट, लेकिन train अब टाइम कितना ले रही है, तीन यूनिट समय ले रही है। समझ रहे हैं ना, टाइम train को लेना चाहिए था दो यूनिट का अगर वो ख़राब नहीं होती तो, लेकिन अब वो टाइम कितना ले रही है, तीन यूनिट। इसका मतलब है कि अब वो train एक यूनिट ज़्यादा टाइम ले रही है, एक यूनिट एक्स्ट्रा टाइम ले रही है। यहाँ तक आप अच्छे से समझ लो, ये दो लाइन पढ़ के इतना बात तो दिमाग में आ ही जाना चाहिए। Train एक यूनिट एक्स्ट्रा टाइम ले रही है, इस रीज़न से 40 मिनट लेट डेस्टिनेशन पर पहुंची। ये जो लेट हुआ इसके कारण 40 मिनट की देरी हुई। तो अब यहाँ से आप आसानी से निकाल लो, अगर आप चाहोगे तो आसानी से निकाल सकते हो कि एक यूनिट जो एक्स्ट्रा टाइम ले रहा है फिलहाल वो चालीस, चालीस कितना मिनट के बराबर है ना, 40 मिनट की देरी हो रही है, तो एक यूनिट पर 40 मिनट, तो दो यूनिट पर कितना होगा 80 मिनट। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि ये जो दूरी है इसको अगर train अपने नॉर्मल स्पीड से चलती तो 80 मिनट में इस दूरी को तय कर लेती। समझ पा रहे हैं बात को, इस दूरी को train अगर अपने नॉर्मल स्पीड से चलती तो 80 मिनट में इस दूरी को तय कर लेती, ठीक है ना। उसके बाद आप देखो, इस क्वेश्चन को मैं और एक तरीके से बड़े शॉर्ट तरीके से बताऊंगा, दिखाता हूं आपको। अगर सिर्फ स्पीड पूछा तो कैसे बना सकते हैं, लेकिन इसको ध्यान से समझिए। छः घंटे बाद train खराब हो गई, train की स्पीड टू बाई थ्री हो गई, तो टाइम ऑब्वियसली थ्री बाई टू होगा, उलट दिया हमने टाइम को। और एक यूनिट का जो एक्स्ट्रा समय लग रहा है वो क्वेश्चन में बोला है कि 40 मिनट एक्स्ट्रा लग रहा है, तो दो यूनिट जो कि एक्चुअल टाइम होनी चाहिए थी वो 80 मिनट में train को डेस्टिनेशन पर मतलब आगरा पहुंच जाना चाहिए था। अगले पार्ट को अब आप पढ़िए। अगर train 200 किलोमीटर आगे ख़राब या डैमेज होती तो 30 मिनट लेट डेस्टिनेशन पर पहुंचती। इसका मतलब train अगर और 200 किलोमीटर चल के ख़राब होती, 200 किलोमीटर आगे जाने के बाद ख़राब होती, तो फिर वहाँ पर 30 मिनट की ही सिर्फ देरी होती। इसका मतलब है मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक 200 किलोमीटर train और चल जाती और यहाँ आके train ख़राब होती। पिक्चर को देख के समझिएगा, यहाँ आकर के train अगर ख़राब होती तो उस केस में भी स्पीड तो यही ख़राब होता, तो टाइम तो यहाँ भी थ्री बाई टू होता, लेकिन उस समय जो एक यूनिट एक्स्ट्रा टाइम लगता वो बस 30 मिनट का लगता। क्वेश्चन में साफ साफ बोल रहा है कि 30 मिनट एक्स्ट्रा समय लेती, तो 30 मिनट एक्स्ट्रा समय लेती तो एक यूनिट की वैल्यू इस बार कितनी होगी, 30, क्योंकि वहाँ पर एक्स्ट्रा टाइम एक यूनिट लग रहा था तो वो 40 मिनट की देरी थी, यहाँ एक मिनट एक्स्ट्रा टाइम लग रहा है वो 30 मिनट की देरी है, तो यहाँ एक्चुअल टाइम कितना लगता, 60 मिनट। इसका मतलब अगर train 200 किलोमीटर और चल के ख़राब होती तो यहाँ से यहाँ तक एक्चुअल टाइम में अगर चलती तो 60 मिनट पहुँच जाती।
अब आप ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए, ये भी हमने एक्चुअल टाइम निकाला, ये भी हमने एक्चुअल टाइम निकाला कि अगर ख़राब नहीं हुआ होता तो कितने समय में पहुँच जाती। अब आप इस पिक्चर को देखिए और लगाइए दिमाग, यहाँ से यहाँ तक 80 मिनट में आता, यहाँ से यहाँ तक 60 मिनट में आ रहा है। मतलब ये जो 200 किलोमीटर की दूरी है वो train अगर अपने एक्चुअल स्पीड से ट्रेवल करती तो उसको कितना समय लगता, सोचिए सोचिए। और अगर आइडिया आता है तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कितना आता है। ऐसा तो मैं बताऊंगा ही, लेकिन आप पहले ही सोच करके लिख के लिख दीजिए वहाँ पे क्या हो रहा है। अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी 80 मिनट में, यहाँ से यहाँ तक की दूरी 60 मिनट में चलती, अगर खराबी नहीं आई होती तो, क्योंकि मैंने एक्चुअल टाइम निकाला है दोनों ही बार, एक्चुअल टाइम निकाला, तो ये 200 किलोमीटर चलने में ऑब्वियसली कितना समय लगता, 20 मिनट का समय लगता। इसका मतलब train ने ये 200 किलोमीटर की दूरी 20 मिनट में ट्रैवल की है, क्योंकि 20 मिनट के बाद और train ख़राब होता तो 60 मिनट में डेस्टिनेशन में पहुंच जाता, कि नहीं यहीं ख़राब होता तो 80 मिनट पहुंचता। तो अब ये जो 20 मिनट का समय लग रहा है, आपको एक डिस्टेंस मिल चुका है train ने जो ट्रैवल किया और कितने टाइम में ट्रैवल किया। अब आप आराम से train की पहले स्पीड निकाल लो, तो train की स्पीड हो जाएगी डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। 20 मिनट है तो मैं इसे घंटा बना दे रहा हूँ, बीस बटा साठ, और ये 200 hundred into sixty by twenty हो गया, तो उसे कैंसिल कीजिए, 2 से 10 टाइम्स में कितना आ रहा है, 600 किलोमीटर पर आवर। ये हो गई मेरे train की स्पीड। तो स्पीड कैसे निकाला मैंने आपको समझ में आया? देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम हवा हवाई क्वेश्चन नहीं कि आप देखोगे तुरंत आंसर बनाओगे, थोड़ा दिमाग लगाओ, कॉपी पेन लो, बैठो, सॉल्व करो, सोचो मेरे साथ, तब जाकर के काम आसानी से बनेगा। ऐसे ही क्वेश्चंस मैं लाता रहूँगा आपके लिए, क्योंकि कई लोग क्या है ना, बहुत ईजी क्वेश्चन सिर्फ आपको पढ़ा देते हैं और बोलते हैं बस यही कर लो। जब आप ऑनलाइन एग्जाम देते हो आप देखते हो कि टफ क्वेश्चन आ रहे हैं, बन नहीं रहा है, तो आपको वैसे ही क्वेश्चन मैं कराऊंगा जो कि एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। एक बार आप अच्छे से देख लो क्वेश्चन को, समझ लो, फिर मैं इसका दूसरा पार्ट भी सॉल्व कर देता हूँ जो कि अब तो बहुत आसान है, पहले ये कर लो। एक और क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है मुझे कि दिल्ली से आगरा का डिस्टेंस क्या है, ये भी हमें निकालना है, तो वो भी निकाल लेता हूँ। दिल्ली से आगरा का डिस्टेंस बहुत आसानी से निकल जाएगा। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, चलो अब आप ये सारी चीज़ें हटा रहा हूँ मैं, ठीक है। अच्छा पता है ये सब कुछ मैं बिना किए भी मालूम कर सकता था कि 200 किलोमीटर की दूरी 20 मिनट में ट्रैवल था, वो भी बताऊंगा, दिखा देता हूँ कैसे, लेकिन पहले आप ये समझ लो लास्ट पार्ट जो इसका है, ये हटा देता हूँ, ठीक है, यही बना देंगे लास्ट का। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि दिल्ली से आगरा की दूरी, अब देखो यहाँ से यहाँ तक कितना समय लग रहा है, 80 मिनट, यहाँ से यहाँ तक कितना लगा, 6 घंटा। तो दिल्ली से पूरा आगरा तक जा रहे हैं तो मान लो यहाँ तक 6 घंटा लग रहा है और यहाँ पे 80 मिनट मतलब 1 घंटा 20 मिनट का समय लग रहा है। 80 मिनट का क्या मतलब हो गया, 1 आवर 20 मिनट। तो टोटल कितना टाइम लगा, 7 आवर 20 मिनट, जिसको घंटा बना लो seven upon twenty by sixty, तो वन बाय थ्री, तो हो रहा है इक्कीस और एक twenty two by three hours. Train पूरे बाईस बटा तीन घंटा चलेगी तो दिल्ली से आगरा पहुंच जाओगी जाएगी। स्पीड मालूम है आपको, टोटल टाइम मालूम हो गया, तो डिस्टेंस निकालने में क्या दिक्कत है, डिस्टेंस बराबर speed into time, twenty two by three, 200 बार में कटेगा और आंसर होगा 4400 किलोमीटर। और ये हमारा हो गया डिस्टेंस, जो कि बहुत ही आसानी से निकल गया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। आई होप कि आप एंजॉय कर रहे होंगे। देखिए वीडियो को लास्ट तक। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैं ये जो मैंने कैलकुलेशन की है ना कि अगर मुझसे सिर्फ train की स्पीड पूछी गई तब तो मैं 80 मिनट और 60 मिनट भी निकालने वाला नहीं हूँ। डायरेक्ट बता दूंगा कि train की स्पीड कितनी है। देखिए आप कैसे, इसको आप पहले नोट कर लीजिए, शॉर्ट तरीके से बताता हूँ, ठीक है। हटा दे, ओके। अब देखिए मैं 20 मिनट कैसे निकाल लेता हूँ बिना कुछ किए, बिना ये 80 मिनट और बिना 60 मिनट के 20 मिनट कैसे आता है। ये भी 60 मिनट हटा दो, ये भी 80 मिनट हटा दो, ये भी 20 मिनट हटा दो। बस याद रखना कि 20 मिनट, ठीक है। अब देखो मैं कैसे बनाता हूँ, डायरेक्ट पॉइंट समझो। अगर train यहाँ ख़राब हुई होती तो 40 मिनट लेट होता, अगर train यहाँ ख़राब हुई होती तो 30 मिनट लेट होता। दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, स्पीड कितनी है टू बाय थ्री, तो टाइम कितना होगा थ्री बाय टू। ये हो गया एक्चुअल और ये वो जिससे कि वो ट्रैवल कर रही है, जितने टाइम में वो कंप्लीट कर रही है दूरी को। अब आप सुनो, ध्यान से सोचो, यहाँ से यहाँ तक 40 मिनट लगता, यहाँ से यहाँ तक 30 मिनट लगता, देरी होता। इसका मतलब अगर train ये दूरी चल लेती, अगर train ये दूरी चल लेती, अगर train ये दूरी चल लेती तो 10 मिनट बचा लेती, 10 मिनट बचा लेती। सही कि गलत है ना? अगर यहाँ से यहाँ तक 40 मिनट का लेट हो जाता, अगर यहाँ पर एक्सीडेंट हो जाए तो 40 मिनट का लेट, यहाँ पर एक्सीडेंट हो तो 30 मिनट का लेट। तो इसका मतलब है कि इतना दूरी अगर train चल लेता तो 10 मिनट बच जाता उसके पास, 10 मिनट जल्दी पहुँच जाता, 30 मिनट पहुँच जाता, 30 मिनट ही देरी होता। अब बात ऐसा है कि मैं 10 मिनट बचा लूँ, 10 मिनट मैंने बचा लिए, इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेन टाइम पे पहुंचना चाहिए था और जो मैं ख़राब टाइम पे पहुंचा हूं या गलत टाइम पे पहुंचा हूं तो 10 मिनट बच जाते, लेकिन बचे तो नहीं ना। क्यों? क्योंकि एक्चुअल टाइम कुछ और था और आप ट्रैवल किसी और टाइम में कर रहे थे। तो इसका मतलब 2 था एक्चुअल टाइम जितना मैं आपको डिस्टेंस ट्रैवल कर लेना चाहिए था, लेकिन आपने 3 यूनिट में वो डिस्टेंस ट्रैवल किया, इसलिए वो टाइम नहीं बचा। ये से भी समझ सकते हैं, या फिर ये भी समझ सकते हैं कि ये जो 10 मिनट का समय बचा वो कैसे बचा, अगर नहीं बचता तो क्या होता, क्यों नहीं बचा, क्योंकि स्पीड जो है कम हो गई तो टाइम का भी अपोजिट हो गया। तो यहाँ पे एक्चुअल टाइम 2 है और चल रहा है किससे, 3 से। एक्चुअल टाइम 2 है और चल रहा है फिर से train की आवाज़, देखिए train बना रहा हूँ, train की आवाज़ आ रही है, तो थोड़ा इग्नोर कीजिएगा प्लीज़। 2 एक्चुअल टाइम है जिससे वो ट्रैवल करती थी, train कर रही थी, और 3 अब उसका वो टाइम हो गया जब वो ख़राब होने के बाद ट्रैवल कर रही है। तो फिर अगर वो इसी स्पीड से चलती तो कितना टाइम बचा लेती, 10 मिनट, और यहाँ कितना बचता हुआ दिखाई दे रहा है, 1 यूनिट, एक यूनिट समय बचा लेती train. अब 1 यूनिट में कितना समय बचा लेती, 10 यूनिट का। तो एक्चुअल टाइम में अगर ट्रैवल करती इस डिस्टेंस को तो कितना समय लेती, 2 यूनिट, और 2 यूनिट पर कितना मिनट, बीस मिनट। यहाँ कितना मिनट हमारे पास? दस मिनट। कंफ्यूज मत होइएगा बिल्कुल भी, मैंने डायरेक्ट आपको बताया कि अगर वो ये डिस्टेंस ट्रेवल कर लेती तो हम दस मिनट लेट, सॉरी दस मिनट जल्दी पहुँच जाते, मतलब दस मिनट बचा लेते। देरी होने में दस मिनट हम कम कर लेते। दस मिनट कम कर लेते कब? समय हम कम कर लेते, मतलब समय का गैप हो जाता, एक्चुअल टाइम और जिस टाइम से आप ट्रैवल करते हो उसका गैप दस मिनट का हो जाता। तो एक यूनिट पर दस मिनट, तो दो यूनिट पर बीस मिनट। अब देखो जब दो यूनिट पर बीस मिनट हो गया, मतलब ये दूरी तय करने में बीस मिनट का समय लगता। अब आप आराम से पिछले मेथड की तरह निकाल लो इसका, क्या था हमने ये निकालना था ना, स्पीड, train की speed two hundred by twenty by sixty, जो कि आ रहा था कितना, six hundred kilometre per hour. तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। मैंने और भी वीडियोस बना रहा हूँ मैं आपके लिए, ताकि आपको टफ क्वेश्चंस भी ईजिली सॉल्व हो जाए, और जो अगर आपको नहीं बता रहा तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। कोशिश करूँगा कि आपके लिए जल्दी जल्दी वीडियोस लाऊं। क्लासेस बहुत सारे रहते हैं, लेकिन फिर भी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपके लिए। तो इसमें आपका साथ चाहिए, आपका सहयोग चाहिए। अगर आप वीडियो अपने दोस्तों को शेयर कर सकें, पसंद आता है तो वीडियो पे एक लाइक कर दें, बस इतना ही सा डिमांड है मेरा। और अपने दोस्तों को शेयर कर दे वीडियो, अगर उनको पसंद आए तो उन्हें कहें वो अपने दोस्तों को शेयर करें। इससे थोड़ी हमारे मतलब एनर्जी बढ़ती है और रिकॉर्ड करने की इच्छा बढ़ती है। ऐसे ही हेल्प करता रहूँगा आपकी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बच्चों, तब तक के लिए जय हिंद।